नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 11 जून 2021। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। एडिटोरियल पेज और आइडिया पेज हम पहले से कवर कर चुके हैं, जिसका वीडियो आपको सुबह आठ बजे मिल ही जाता है। तो देख लेते हैं। देखिए, फर्स्ट न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे, जेंडर गैप अब धीरे धीरे कम होता चला जा रहा है हायर एजुकेशन में, इस चीज़ को देखेंगे। दूसरा हम देखेंगे कि जो वर्क प्लेसेस पे जो वैक्सीन लग रही है उनमें मेन जो बड़े कॉरपोरेट सेक्टर की जो एंटिटीज़ है ना, वहाँ पर ज़्यादा वैक्सीन अवेल हो रहे हैं। तो एक इक्विटी कंसर्न है कि जिन लोगों के पास में पैसा है, जिन लोगों का अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में, उन लोगों के पास में वैक्सीन अवेलेबल ज़्यादा है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे डिटेल में। इसके अलावा थर्ड पेज पे हम जो न्यूज़ देखेंगे डिटेल में वो है आपके सामने ये कि सेकंड वेव के चलते स्टेट्स ने लॉकडाउन लगाया, फ्यूल कंजम्पशन डाउन गया, इसी के चलते कहीं ना कहीं जॉब्स में भी लॉसेज हुए हैं। तो एक तो देखेंगे कि इकोनॉमी में क्या डिक्लाइन देखने को मिला, उसका थोड़ा सा ट्रेंड जानेंगे। और इसी कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन की सेकेंड वेव के चलते इकोनॉमी पेज पर भी एक आर्टिकल है, वो डिस्कस करेंगे हम, जिसमें जॉब लॉसेज को लेकर के ये आर्टिकल है, देखेंगे इसको, इस आर्टिकल को डिटेल में। इसके अलावा एक्सप्लेन पेज पे दो आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। एक तो ब्रूड टेन के बारे में जानेंगे, ये इंसेक्ट क्या है, Cicadas क्या होते हैं, किस तरीके का इनका लाइफ साइकिल होता है, क्या इस क्या लॉसेज हैं, क्या बेनिफिट्स हैं, वो सारा जानेंगे। इसके अलावा Beed Model क्या है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने जो अभी प्रपोजल दिया है Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana के लिए, जानेंगे इस मॉडल को भी। ये कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जिनको हम डिटेल में देखेंगे। बाकी एक बार न्यूज़पेपर की समरी लेंगे और सबसे लास्ट में हम डिस्कस करेंगे राजस्थान स्पेसिफिक पोर्शन को, ठीक है। तो चलिए देखते हैं डिटेल में। फ्रंट पेज पे फर्स्ट न्यूज़ है आईशे रिपोर्ट फॉर 2019-2020। जेंडर गैप जो है वो अब धीरे धीरे कम हो गया और अभी रिजल्ट जो मिला है वो है बीकॉम, जो बैचलर ऑफ कॉमर्स का कोर्स होता है अंडर ग्रेजुएशन, उसमें आप देखोगे कि अभी 100 लड़कों के कंपैरिजन में 100 लड़कियां एडमिशन ले रही हैं, जो कि अच्छी बात है। जेंडर गैप धीरे धीरे हायर एजुकेशन में डाउन हो रहा है। इसके पहले बीएससी में ऑलरेडी ये ये लैंडमार्क हम अचीव कर चुके हैं, जहां पर हायर एजुकेशन में बीएससी मतलब बैचलर ऑफ साइंस में 100 लड़कों के खिलाफ 100 लड़कियां बैठती हैं, है ना, एजुकेशन के लिए हायर एजुकेशन में। अब बीकॉम में भी ये हो चुका है, जो कि एक अच्छी बात यहाँ पर है। तो ऐसे में दो कोर्सेज पहले से थे, तीसरा कोर्स, दो कोर्सेज कौन से थे पहले, बीएससी और एमबीबीएस में देखो 100 पे 100 लड़के, 100 लड़कों पे 100 लड़कियां थी, जो कि अब बीकॉम में भी होगी। तो तीन हायर एजुकेशन कोर्सेज ऐसे हैं जहां पर ये 100% अचीवमेंट, ये जेंडर गैप खत्म हो गया। और ये चीज़ हम हमें कहाँ से मिलती है, all India survey on higher education AISHE, ये आप लिख करके देख लो, ठीक है, इसको लिखना है अपने को। इसके अलावा कुछ और हायर एजुकेशन कोर्सेज है जहाँ पर अभी भी कहीं ना कहीं पीछे हैं, लड़कियों का जो प्रेजेंटेशन है, रिप्रेजेंटेशन है, वो अभी भी कम है। वो जानते हैं कौन कौन से कोर्सेज हैं।
देखो यहाँ पर आप देख सकते हो बीए प्रोग्राम की अगर बात करो तो बीए प्रोग्राम में तो लड़कों से ज़्यादा लड़की, लड़कियां एडमिशन लेती है, पर बीकॉम में फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि लड़के अगर सौ हैं तो लड़कियां भी सौ ही एडमिशन ले रही है। बीएससी की बात करें तो 2017-18 में ही एनरोलमेंट लड़कियों का लड़कों के बराबर होने लग गया था। बीटेक मतलब बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी में अभी भी लड़कों के कंपेरिजन में लड़कियाँ बहुत कम एडमिशन ले रही है, तो एक ये चीज़ इस पर इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। इसके अलावा जब एजुकेशन की बात आती है तो एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर आता है, वो होता है ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो, कि कितने बच्चे ओवरऑल पॉपुलेशन में से एडमिशन ले रहे हैं एजुकेशन में, ठीक है। तो ऐसे में इंडिया में ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो में इंक्रीमेंट देखा गया है। 2019-20 में कॉलेज टाइम, कॉलेज में एजुकेशन लेने की बात करें तो 18 से 23 साल एज के जो ग्रुप के जो बच्चे होते हैं या जो यूथ होते हैं जो एडमिशन के लिए जाते हैं हायर एजुकेशन के लिए, उनका एडमिशन हुआ करता था 27.1% ही, जो कि दो हज़ार पंद्रह सौ, पंद्रह सोलह में कितना था, केवल 24.5%। इसका मतलब आप देख सकते हो 2019-20 में कितना राइज हुआ है। सिमिलरली ये जो राइज हुआ ना 24.5% से 27.1% की तरफ जाना, उसका मेनली जो इम्पैक्ट है वो लड़कियों पर देखने को मिला है। कैसे कि इस जेंडर, ये जो आप देख रहे हो ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो, इसमें मेंस का जो पार्टिसिपेशन है वो तो 25.4% से 26.9% ही पहुंचा है, जबकि फीमेल्स का अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो 2015-16 में 23.5 से अभी 2019-20 में ग्रोस एनरोलमेंट रेशियो में फीमेल पार्टिसिपेशन 27.3% तक इंक्रीज हो गया है। पॉइंट क्या है कि यहाँ पर वुमेन का रिप्रेजेंटेशन धीरे धीरे बढ़ रहा है, फीमेल्स का participation in higher education increase हो रहा है। और आप पर्टिकुलरली देखते कौन से एज ग्रुप को हो, 18 से 23 एज ग्रुप को, ठीक है। बाकी चीज़ें देखो, इसमें बहुत सारा डेटा है, मेन जो डेटा था वो हमने यहाँ पर देख लिया। इसके अलावा अगर हम बात करें अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में तो यूजी होती है, पीजी होती है और पीएचडी होती है। तो ऐसे में इन सभी कैटेगरीज में कहीं ना कहीं हम अभी जो फोकस कर रहे हैं वो यूजी कोर्सेज में कर रहे हैं, अंडर ग्रेजुएट लेवल में। ये देखिए, अगर हम हायर एजुकेशन की बात करें तो इंडिया में 3.85 करोड़ स्टूडेंट्स हैं, जिसमें से 3.06 करोड़ तो केवल और केवल अंडर ग्रेजुएट लेवल पे है, मतलब 100 में से 79.5 स्टूडेंट्स तो केवल और केवल यूजी कोर्सेज में है। बाकी बचे हुए 11.2% स्टूडेंट्स हैं वो आपके जाते हैं पोस्ट ग्रेजुएट के लिए, पीजी के लिए, और 2.02 लाख स्टूडेंट्स हैं वो किसके लिए जा रहे हैं आपके पीएचडी के लिए। तो ऐसे में यूजी कोर्सेज में आपको जेंडर गैप जो है वो रिड्यूस होता हुआ दिखाई दे रहा है। और इंजीनियरिंग का आपको पता ही है कि इंजीनियरिंग में एक तो एडमिशन्स कम हो रहे हैं, लगभग सवा लाख एडमिशन पर ईयर के हिसाब से डिक्लाइन कर गए हैं, ठीक है। तो ऐसे में मेनली आप देखोगे electronics engineer, mechanical engineering, civil, electrical engineering और माइनिंग, इनमें एडमिशन्स कम हो रहे हैं। बाकी देखो कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इनमें एडमिशन अच्छे खासे हो रहे हैं। तो ये चीज़ है मेन, ठीक है। बाकी तो आप जानते हो पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे जो स्टूडेंट्स है स्ट्रेंथ हमने ऑलरेडी देख ली, बाकी और ज़्यादा कुछ देखने की ज़रूरत है नहीं। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट न्यूज़ है इक्विटी कंसर्न। जो की कॉरपोरेट हाउसेज हैं उनकी वर्क प्लेसेस पे जो वैक्सीन मिल रहे हैं वो ज़्यादातर वैक्सीन वहीं पे हो रहा है। मतलब आप मानो कि सिटीज़ में जो वैक्सीन लग रहे हैं उनमें ज़्यादातर वैक्सीन कहाँ पर लग रहे हैं, ये जो ऑफिसेज हैं ना, जो कॉरपोरेट हाउस के जो कॉरपोरेट ऑफिसेज हैं उनमें ज़्यादा लग रहे हैं। तो ऐसे में आप देखो कि कहीं ना कहीं एक वैक्सीन इनइक्विटी मिल रही है, वैक्सीन शॉर्ट एडमिनिस्टर किए जा रहे हैं। पहली चीज़ तो शॉर्टेज है, दूसरी तरफ आप वैक्सीन की अगर देखो तो ज़्यादा इंक्लिनेशन देखने को मिल रहा है उन कॉरपोरेट हाउसेस का जो कि जीडीपी में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन देते हैं या जो पैसे वाले कॉरपोरेट हाउसेज हैं। तो ऐसे में जो छोटे हाउस, छोटे कॉरपोरेट हाउसेज हैं उनके पास में ऑप्शन कम रहता है। अब यहाँ पे देखो टीसीएस का नाम आ रहा है, ठीक है, ये बड़ी कंपनियां हैं जहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में काम करने वाले, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनीज में काम करने वाले हो गए, या कोई भी बड़ा कॉरपोरेट हाउस है उनमें काम करने वाले जो भी कैंडिडेट्स हैं, उनके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको वैक्सीन जल्दी मिल रहा है। तो ऐसे में तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई जा रही है यहाँ पर इस न्यूज़ में, उन पर हम फोकस करते हैं। अब ये जो कॉरपोरेट हाउस, कॉरपोरेट ऑफिसेज हैं, यहाँ पर जो एम्प्लॉयज़ को वैक्सीन लग रहे हैं वो वैक्सीन का कोलैबोरेशन कर रहे हैं वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स से। अब प्राइवेट हॉस्पिटल्स का आपको पता ही है कि 25% ही उनके पास में पोर्शन है, है ना। तो ऐसे में जो बचे हुए ऑप्शन हैं, जैसे कि सरकार के पास में अब तो चलो वैक्सीन पॉलिसी चेंज हो गई तो 75% रिमेनिंग पोर्शन जो है वैक्सीन्स का वो अभी केंद्र सरकार के द्वारा किया जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट को फ्री कर दिया गया है। तो ऐसे में अब यहाँ पर ये सजेशन दिया जा रहा है कि ये जो 75% जो है केंद्र सरकार के हाथ में जा रहा है, तो ऐसे में अब ध्यान देने की ज़रूरत है कि ये वैक्सीन इनइक्विटी को आप कैसे करेक्ट कर सकते हो। तो नॉर्मल जो ट्रेंड्स देखने को मिल रहे हैं उनमें देखो कि ये जो मास वैक्सीनेशन हो रहा है वो डेटा क्या शो कर रहा है कि वर्क प्लेस वैक्सीनेशन पॉलिसी में अगर आप देखो तो इनोक्यूलेशन बहुत जल्दी से हो रहा है, टीकाकरण बहुत जल्दी हो रहा है, पर मेनली उन कंपनीज में हो रहा है जो जीडीपी में अच्छा खासा कंट्रीब्यूट कर रही है। तो अभी सरकार को क्या करने की ज़रूरत है कि अब वैक्सीन प्रोक्योरमेंट अगर कहीं पर होता है तो उनको एक प्रायोरिटी बेसिस पे देना चाहिए, जैसे कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लोग काम कर रहे हैं उन लोगों को वैक्सीन दिया जाए, या वल्नरेबल सेक्शन जो है पॉपुलेशन के, जो बीमार लोग हैं जिनको अभी तक वैक्सीन नहीं मिल पाया है, या फिर जो लोग अभी भी कहीं ना कहीं कि जिन लोगों को वैक्सीन की ज़रूरत है उनको आप आइडेंटिफाई करो, प्रायोरिटी पे लो, फिर उनको वैक्सीनेट करो। दूसरा जो ट्रेंड देखने को मिल रहा है वो ये कि सप्लाई की शॉर्टेज आपको एक तरफ देखने को मिल रही है और रही सही में प्राइवेट हॉस्पिटल्स के पास में केवल 25% वैक्सीन ही अवेलेबल है। तो ऐसे में आप ओपन मार्केट में वैक्सीन की अवेलेबिलिटी करा रहे हो तो एक तो फाइनेंशियल स्ट्रेंथ आप प्रॉपर करो। इसका मतलब क्या हो गया कि जिनके पास में पैसा ज़्यादा है वो कंपनीज एक्सेस कर पा रही है। तो अब सरकार के पास में कितना है, 75% डोसेज का खुद के हाथ में रहेगा। तो आप स्पॉटलाइट कहीं ना कहीं टारगेट स्पेसिफिक कैटेगरी के लोगों को वैक्सीनेट करो, ये चीज़ कही जा रही है। वैक्सीन इक्विटी इंश्योर करो, इन शॉर्ट यही बात आ रही है। फिर नेक्स्ट थर्ड ट्रेंड है, डेटा ये शो करता है कि कुछ पॉपुलेशन का कुछ सेक्शन ऐसा है जो कहीं ना कहीं हेल्थ केयर की क्वालिटी को पहले ही एक्सेस कर पा रहा था। मतलब जो पहले ऐसे लोग थे जिनके पास में अच्छा खासा नॉलेज है, अच्छा खासा पैसा है, तो वो लोग तो क्या पहले से ही हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ का अच्छे से एक्सेस कर पा रहे थे और उन्हीं को कहीं ना कहीं वैक्सीन में भी प्रायोरिटी मिल रही है। तो अब ज़रूरत है कि जिन लोगों के पास में लिमिटेड एक्सेस है क्वालिटी हेल्थ केयर का, उन लोगों को आप ध्यान दो, क्योंकि थर्ड वेव का डर भी अभी बना हुआ है और थर्ड वेव में बच्चों पर ज़्यादा अटैक है। तो ऐसे में आप पहले से कम से कम अठारह साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को तो जल्दी जल्दी वैक्सीनेट कर दो। तो ये तीन अप्रोच और तीन ट्रेंड्स देखने को बताए जा रहे हैं। आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट न्यूज़ है कि सेकंड कोविड वेव के आने से स्टेट्स ने अलग अलग लॉकडाउन लगाए, तो ऐसे में देखो कंजम्पशन जो है वो बहुत कम हो चुका है, लगभग 25 परसेंट तक रिड्यूस हो चुका है मार्च से लेके अब तक। पेट्रोल, डीजल, एविएशन फ्यूल, इसकी अगर बात करें तो इसमें आप देखोगे मार्च में अगर आप देखो मैट्रिक टन्स में यहाँ पर है थाउजेंड मैट्रिक टन्स में, तो twenty seven hundred and forty twenty seven hundred and forty metric ton, thousand metric ton petrol consume हो रहा था, वो मई में कितना कम हो गया। एविएशन फ्यूल का तो हाल ही ख़राब चल रहा है, क्योंकि ओवरऑल अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन में ही कहीं ना कहीं ब्रेक लगे हैं इस सारे पूरे सिस्टम में अगर देखें तो। इसके अलावा मोबिलिटी की अगर बात करें, ट्रांसपोर्टेशन की या कोई भी अगर ट्रेड की बात करें, तो ई वे बिल्स बहुत इंपॉर्टेंट एक इंडिकेटर है। तो ई वे बिल्स के नंबर्स में भी बहुत कमी आ रही है, जो करोड़ों के अंदर आप देखो कि बहुत ज़्यादा हुआ करता था वो अब कम हो गया। देखो ई वे बिल्स जनरली जनरेट उनके लिए किया जाता है अगर आप कोई भी ट्रांसपोर्ट में कोई भी सामान पचास हज़ार से ज़्यादा की वैल्यू का जा रहा है, तो अगर ट्रांसपोर्ट हो रहा है किसी गुड गुड का और अगर वो गुड्स पचास हज़ार से ज़्यादा वैल्यू के हैं तो ई वे बिल्स उनको लेने होते हैं। तो ई वे बिल्स के नंबर्स में भी बहुत कमी आ रही है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक ये सीधा इंडिकेटर किस चीज़ का है कि सेकंड वेव ने जो सितंबर मंथ के टाइम पे एक रिवाइवल देखने को मिल रहा था, सितंबर अक्टूबर में जो हमारा फेस्टिव सीजन आया था, वो पूरा का पूरा कोलैप्स कर गया फिर से कोविड नाइन्टीन के सेकंड वेव के चलते, ठीक है। और यही कहीं ना कहीं इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा जॉब्स पे, उस पर भी चलते हैं अब। पेंडेमिक के चलते लेबर मार्केट को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। जॉबलेसनेस की अगर बात करें, बेरोजगारी की अगर बात करें तो तेरह परसेंट मतलब जॉब जाना, तेरह परसेंट तक नौकरियां खो चुके हैं लोग। और ये बात कही है सी एम आई ई की लेटेस्ट रिपोर्ट ने। रही सही में जनवरी और अप्रैल के बीच में डिमांड भी बहुत ज़्यादा डाउन हो गई है, जो कि सितंबर दिसंबर के बीच में दो हज़ार बीस में हमारी हाइक हुई थी थोड़ी सी डिमांड, वो ड्रॉप हो गई फिर से। वजह कोविड नाइन्टीन की है सेकंड वेव। और ये बात कही जा रही है सी एम आई ई की डेटा शीट के अकॉर्डिंग। सी एम आई ई का मतलब हो गया centre for monitoring Indian economy. तो तीस दिन का अगर एवरेज निकालें तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट अभी कितनी चल रही है छः जून तक, तेरह परसेंट तक अनएम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो चुकी है, जो कि बहुत ज़्यादा है अपने आप में, ठीक है। इसमें ज़्यादा असर किस पे पड़ा है? नॉन ऑफिस वर्कर्स पे। जो लोग ऑफिशियल काम कर रहे हैं ना, देखो उनको तो फिर भी कहीं ना कहीं सेफ जोन मिलती रही है, पर जो लोग अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं, नॉन ऑफिशियल वर्कर्स हैं, उनमें ज़्यादा बेरोज़गारी का देखने को मिला है। ज़्यादातर आप देखोगे कि जितना बेरोज़गारी आई है उसका ज़्यादातर हिस्सा ही इन अनऑर्गेनाइज सेक्टर वाले लोगों को देखना मिला, देखने को पड़ा है। जिसमें आप यहाँ पे देखो कि लगभग 36.8 मिलियन जॉब्स का लॉस हुआ है जनवरी 2021 से लेकर अब तक। उनमें से 23.1 मिलियन तो वो इंडिविजुअल्स हैं जो डेली वेजर्स हैं, रोज़ाना अपना काम करते हैं, रोज़ाना कमाया हुआ फिर उसके ऊपर अपनी रोजी रोटी कमाते हैं, मतलब ज़िंदगी बिताते हैं। तो ऐसे में जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर हो उसको ज़्यादा यहाँ पर परेशानी हुई है। कंजम्पशन डिमांड की हम ऑलरेडी बात कर ही चुके हैं जो पहले से ही डिक्लाइन कर चुकी है। तो ऐसी परिस्थितियाँ क्या है, ग्रेव होती चली जा रही हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अब जो अगर इस बीमारी से बाहर निकलेंगे तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही आएगा। एक तो इन्फ्लेशन का चांसेस बन रहा है क्योंकि बार बार लिक्विडिटी लगातार बढ़ती चली जा रही है ना। वो बात अलग है लोगों में अभी कॉन्फिडेंस नहीं है, पर एक बार इकोनॉमी अगर ट्रैक पे आती है और ये कोविड ख़त्म होता है तो इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट ये दो चीज़ें ऐसी रहेंगी जिनको टैकल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि ऐसी ऐसी परिस्थितियाँ बनेगी तो फिर इकोनॉमी के लिए लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं हम, नेक्स्ट आ गए हम इकोनो Explained page पेज वहाँ पर देखेंगे ब्रूड टेन, ये कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, ये इंसेक्ट जो है इसका एनकाउंटर अभी क्यों हाईलाइट हुआ है। देखो इसमें अमेरिका में मेनली होता है, नॉर्दर्न अमेरिका में। सबसे पहले तो आप ये इमेज देख लो, ये एक तरीके का इंसेक्ट होता है ब्रूड टेन, ठीक है। और मेनली कौन कौन से स्टेट्स में ये अटैक करता है वो आप देख सकते हो। इधर ये नॉर्थ ईस्टर्न अमेरिका है, उसके मेनली इन स्टेट्स में करता है। ये एक तरीके का Cicadas है, Cicadas का मतलब हो गया एक तरीके का इंसेक्ट है जिसका वेरिएंट है ये ब्रूड टेन, ठीक है। अब देखते हैं बोला क्या जा रहा है। देखो यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन जब टेक ऑफ कर रहे थे तो अचानक से ब्रूड टेन स्वॉर्म का अटैक होता है। ये देखो इनके यहाँ पे शर्ट पे बैठा है एक, ठीक है। तो ऐसे में इनका जो टेक ऑफ था जी सेवन की मीटिंग के लिए जा रहे थे तो उसमें डिले हो गया, तो ऐसे में ये हाईलाइट हो गए। तो देखो ब्रूड टेन होते क्या हैं, सबसे पहली चीज़ तो ये ये बेसिकली अंडरग्राउंड मतलब ज़मीन के अंदर रहने वाले लंबे समय तक, लगभग तेरह से सत्रह साल तक तो ये अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा ज़मीन के अंदर अंडरग्राउंड बिताते हैं, ठीक है। खाते क्या हैं ये, ट्री की रूट्स या या तो वो अंडरग्राउंड रूट्स हैं जो जड़ें होती हैं वो, या फिर अगर मान लो किसी पेड़ के ऊपर की तरफ जड़ें हैं तो वो खा खा लेते हैं। तो मतलब ये सर्वाइव किस पे करते हैं, tree tree roots tree roots पे, ठीक है। ब्रूड क्यों रेफर किया इसको, क्योंकि ये Cicadas की एक फैमिली है जिसमें बहुत बड़ी पॉपुलेशन है अपने आप में, है ना, जो कि एक साथ रहती है और अंडरग्राउंड मैनर में रहती है। ब्रूड टेन की अगर बात करें तो ये लार्जेस्ट ब्रूड है जो कि सत्रह साल तक, Cicadas का वो ग्रुप है जो सत्रह साल तक लगातार मिट्टी के अंदर दबा हुआ रहता है, तेरह या सत्रह साल के बीच में। इसके पहले ब्रूड टेन, ब्रूड नाइन, ये बहुत सारे इमरजेंस ऑलरेडी देखे जा चुके। ब्रूड टेन तो ये है ही, इसके पहले ब्रूड नाइन भी ऑलरेडी यूएसए ने देख लिया है। ये देखो यहाँ पे किस तरीके से कैटेगराइजेशन कर रखा है, ठीक है। अभी हम बात कर रहे हैं ब्रूड टेन की, इस कैटेगरी की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके बाद में और सालों के अंदर अलग अलग साल में अलग अलग ये दे रखा है। अब इसमें ये देखा जाता है कि कितना वो कॉम्बिनेशन है, कितने ज़्यादा इंसेक्ट्स एक साथ निकल के आ रहे हैं। तो वैसे तो देखो ह्यूमन बीइंग के लिए इतना ज़्यादा घातक नहीं है कि हाँ काटते हैं या कोई जहरीला डंक मारते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। पर हाँ, इनका अचानक से आना एक आइडेंटिटी है अपने आप में। आप देखोगे ब्रूड स्टेट्स के नाम से जाना जाता है, ये Cicadas स्टेट्स के नाम से जाने जाते हैं, जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है ना यूएसए के, जिसमें वर्जीनिया, इंडियाना हो गया, ईस्टर्न टेनेसी हो गया, पेनसिल्वेनिया हो गया, ये ऐसे स्टेट्स है जहाँ पर इनका ये जो स्वॉर्म है एक तरीके से पूरा एक जत्था निकल के आता है, ठीक है। और नॉर्मली कब ये स्वॉर्म आता है इनका, ये आता है मई के टाइम पे और चलता है लगभग जून एंड तक, ठीक है। और नॉर्मली हो गई कौन सी ये सीज़न, समर जब जाने वाली होती है, ठीक है, एंडिंग ऑफ the summer, 17 से 18 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर जब होता है, जब ये ज़मीन से बाहर निकलते हैं। फिर ये बात आ जाती है 17 सालों तक ये करते क्या हैं, ठीक है। तो इसमें देखो इनका लाइफ का स्पैन जो है कि नॉर्मली मेल जो है वो साउंड बहुत ज़्यादा क्रिएट करते हैं, ठीक है। साउंड क्रिएट करने का पर्पस फीमेल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करें। फिर उनके बीच में मेटिंग होती है, मेटिंग होने के बाद में फीमेल जो है वो लगभग 500 के लगभग अंडे देती है एक बार में, ठीक है, जब भी ब्रीडिंग सीजन आता है। तो वो अंडे भी कहाँ दिए जाते हैं, पेड़ों के ऊपर ही। अब पेड़ों पे ही कोई टहनी हो गई, ब्रांच हो गई, या फिर कोई भी ट्विग हो गई, ट्विग का मतलब छोटी टहनियाँ हो गई, उनके ऊपर वो छोटे छोटे बैचेस में अंडे दे देती हैं। फिर वो अंडे 17 से 18 दिन के अंदर आप देखोगे कहीं ना कहीं हैच हो जाते हैं। हैच होने के बाद में वो अंडे क्या नीचे गिर जाते हैं, पेड़ पेड़ से नीचे गिर जाते हैं, और फिर वो नीचे चल जाते हैं, वापस धंस जाते हैं ज़मीन के अंदर। तो जो फीमेल और मेल ने जो मेटिंग की थी वो तो पहले ही चले जाते हैं अंदर, ठीक है, केवल इस टाइम पर्टिकुलर पीरियड पे जो मई से लेके जून के बीच में ही वो बाहर निकलते हैं। पर अब जो अंडे दिए थे वो भी क्या 17 दिन के अंदर, 17 से 18 दिन में हैच होकर के नीचे गिर जाएंगे, और फिर वो जा वो भी अंडरग्राउंड ही अपने आप पनपते रहेंगे और रहेंगे कितने सालों तक, लगभग 13 से 17 सालों के बीच में वो अंडरग्राउंड ही रहते हैं, और फिर उसके बाद में वो बाहर निकलेंगे। और बाहर क्यों नहीं निकलते, इसके पीछे वजह है कि बोला अपनी स्पीसी को प्रीडेटर्स से बचाने के लिए एक ये उन्होंने टेंडेंसी बना ली। इससे क्या है कि अपनी एक तो कंटिन्यूटी बनाए रख रहा है रख रहे हैं ये, ये जो इंसेक्ट है, और दूसरा बाहर किसी को कोई परेशानी नहीं होती है। सॉरी मैंने 17 दिन बोला, 6 वीक्स है, सॉरी 6 वीक्स में ये जो आ, अंडे होते हैं, निम्स हैं, वो एक तरीके से हैच होकर के नीचे गिर जाते हैं और फिर वो ब्रो कर जाते हैं, मतलब अंडरग्राउंड धंस जाते हैं अंदर, ठीक है। फिर लगातार वहीं पे रहते हैं और लगभग 13 से 17 साल बाद में वापस वैसे ही निकलते हैं, ठीक है। इसके अलावा सिग्निफिकेंस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो देखो कल्चरल वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा हो चुकी है इनकी, मतलब आप देखोगे पॉलिटिकल स्टेटमेंट भी दिए जाते हैं तो इसी तरीके से स्टेटमेंट Cicadas का नाम लिया जाता है या ब्रूड टेन का नाम लिया जाता है, ठीक है। या फिर वहाँ पर जो भी कल्चरल इवेंट्स होते हैं, वेडिंग हो रही है, कोई कपड़ा प्रिंट कर रहे हैं, कोई टी शर्ट पहन रहे हैं, तो वहाँ पर भी इनकी इमेजेस आपको देखने को मिल जाएगी। क्या ये Cicadas जो हैं वो क्या डेंजरस हैं? तो देखो ऐसा तो कुछ है नहीं, बस ये है कि इनका थोड़ा सा साउंड जो होता है ना मेल का, वो 100 डेसिबल तक पहुंच जाता है। आप ये मानो कि हज़ार फीट की हाइट के ऊपर एक प्लेन उड़ रहा है, इतनी ज़्यादा ज़ोर से आवाज़ होती है, तो वो सुनने के लिए थोड़ी परेशानी क्रिएट कर सकता है, बाकी इनका कोई इशू आता नहीं है। फिर बात आ जाती है कि Cicadas को खाया जाता है। जी बिल्कुल, पिज़्ज़ा की टॉपिंग कर देते हैं, फ्राई कर लेते हैं, डीप फ्राई करके वो खाने में भी खाया जाता है। तो ये है पूरा का पूरा ब्रूड टेन और Cicadas की ये ब्रूड टेन की जो पर्टिकुलर कम्युनिटी है उसके बारे में। ठीक है, आगे चलते हैं। आपको ध्यान होगा पिछले साल हमारे भी Locust Sworm आया था, उसकी वीडियो मैंने एक बना रखी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। Locust Sworm का क्या सीन था, वो तो क्या खेतों के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह था। इसमें तो क्या ये केवल पेड़ों की जड़ों पे ही अपनी ज़िंदगी बिताते हैं, तो ऐसे में ज़्यादा नुकसान वाली चीज़ नहीं है। तो ऐसे में बचाया कैसे जा सकता है पेड़ पौधों को कि आप कवर कर दो किसी कपड़े से समथिंग, तो बचा सकते हो। ठीक है, केवल एक डेढ़ महीने का ये फिक्स पीरियड है। पर Locust Sworm जो आया था उसने तो आपको पता ही है कि खेतों की खेती ख़त्म कर दिए थे। खैर नेक्स्ट आ जाते हैं, Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana में महाराष्ट्र सरकार के द्वारा Beed Model प्रपोजल दिया गया है। अब Beed Model क्या है वो जानेंगे। देखो सबसे पहले तो Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana की बात करें तो इसमें अभी 2016-17 के फाइनेंशियल ईयर से लेकर अब तक का डेटा है, उसमें प्रीमियम तो कलेक्ट हुआ, मतलब फार्मर्स ने जब इंश्योरेंस लिया तो उन्होंने प्रीमियम दिया डेफिनेटली कंपनी को कि हाँ हम ये इंस्टॉलमेंट दे रहे हैं, हमारी इंश्योरेंस की जो प्रीमियम है वो देते हैं। तो कलेक्शन रहा कितना, तीन हज़ार नौ सौ पचानवे करोड़ से बढ़कर के पाँच हज़ार आठ सौ एक करोड़ तक हो गया दो हज़ार बीस इक्कीस में। पर जब डिजास्टर आ गया, मान लो कि कहीं पे ड्रॉट आ गए, कहीं फ्लड्स आ गए, तो ऐसे में फिर वो इंश्योरेंस को क्लेम भी तो करेंगे। तो क्लेम करने की रेट जो है वो 2016-17 में तो देखो 1924 करोड़ रुपए ही थी, जो कि बढ़कर के 2019-20 में कितनी हो गई, 5511 करोड़। इसका मतलब क्या हो गया कि आपने पैसे तो जमा कराए कितने, चार हज़ार नौ सौ पच्चीस पॉइंट सत्तावन करोड़, और निकाल लिए पाँच हज़ार ग्यारह करोड़, पाँच हज़ार पाँच सौ ग्यारह करोड़। तो ऐसे में आप बताओ कोई भी इंश्योरेंस कंपनी घाटे में गई कि नहीं? बस यही मुद्दा है। अगर ये समझ में आ गया तो अब इजीली आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो बात कुछ ऐसी है कि केंद्र सरकार के द्वारा Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana 2016 में शुरू की गई थी। एक फ्लैगशिप स्कीम है जिसमें एक किसान को डेढ़ से दो परसेंट प्रीमियम देना होता है, सौ रुपये में से डेढ़ रुपये या दो रुपये तक, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि कौन सी आप फसल उगा रहे हो, ठीक है। मान लो अगर आप बुआई कर रहे हो इसकी खरीफ की तो आपको डेढ़ रुपये देना है, और रबी की कर रहे हो तो आपको दो रुपया देना है सौ रुपये में से। तो आपने ले लिया इंश्योरेंस, बचा हुआ जो प्रीमियम का अमाउंट है वो देगा सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा बियर किया जाएगा। तो ऐसे में ये स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाई हुई, जिसको कि स्टेट अपने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट्स के थ्रू सेंट्रल गाइडलाइन के अंदर इंप्लीमेंट करते हैं। तो ऐसे में आप एक छोटा सा एग्जाम्पल समझ सकते हो कि एक अगर फार्मर तेरह सौ रुपये की प्रीमियम अपनी देता है, ठीक है, इन, अपनी खेती को इंश्योर, मतलब इंश्योर करने के लिए, सिक्योर करने के लिए। तो आप ये मान के चलो एक हेक्टेयर के लिए अगर वो तेरह सौ रुपये देता है और सोयाबीन की वो खेती करता है, तो यूँ मानो कि जब वो क्लेम करेगा पैसे का तो पैंतालीस हज़ार रुपये तक वो क्लेम कर पाएगा। तो ये है पूरा सीन। तो ऐसी परिस्थितियों में आप देखोगे कि फार्मर्स के फार्मर के ऊपर लोड भी नहीं है और वो आसानी से कर सकेंगे। शुरुआत में तो ये था कि जिन लोगों ने लोन ले रखा है उन लोगों को कंपल्सरीली इस प्रधानमंत्री फाइनेंस ये जो फसल बीमा योजना है इसके तहत उनको इंश्योरेंस कराना पड़ेगा। फिर उसके बाद में उनको भी क्या कर दिया, रिलैक्स कर दिया, चलो ठीक है, मैंडेटरी नहीं है, ऑप्शनल है सबके लिए। उसके बावजूद भी लगभग 422 लाख फार्मर्स ने अभी तक पूरे देश के अंदर इस स्कीम के अंडर में एनरोल कर लिया और उन्होंने कंबाइनली 3018 करोड़ रुपए तक का इन्वेस्टमेंट कर दिया, एक तरीके से उन्होंने प्रीमियम दे दी। तो ये था पूरा का पूरा मुद्दा। तो इसमें आप देखोगे कि फार्मर्स की सेफ्टी के लिए स्कीम लॉन्च हुई है और ओवरऑल अगर आप ऐड करोगे ना इन सबको तो यह आपको डेटा मिलेगा लगभग बीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का अभी तक फार्मर्स दे चुके हैं पैसा इसमें। पर वही बात है, क्लेम भी तो हो रहा है ना। तो अब स्टेट गवर्नमेंट क्यों चेंज चाहती है उसके पीछे देखो, देखो अभी ये स्कीम चल रही है जो प्रोविज़न आपने देखा। अब महाराष्ट्र में क्या है, एक डिस्ट्रिक्ट है बीड, वहाँ पे मुद्दा ये आ रहा है कि वहाँ पर मॉनसून पे डिपेंडेंट एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं। तो हमें पता है मॉनसून तो हमारा इरेटिक है, कभी तो बारिश ज़्यादा कभी कम। तो ऐसी परिस्थितियों में क्या हो जाता है कि वहाँ पे बारिश अगर कम आती है तो फसल बर्बाद, ज़्यादा आ गई तो फसल बर्बाद। तो ऐसी परिस्थिति में क्या हो गया कि वहाँ पर जो इंश्योरेंस कंपनियाँ हैं वो चली गई घाटे में। वजह कि दोनों तरफ से मार हो गई थी। तो जहां पर इंश्योरेंस प्रीमियम जितना आया इंश्योरेंस कंपनी के पास में बीड डिस्ट्रिक्ट में, उससे ज़्यादा तो उन्होंने क्लेम कर लिया। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं परेशान करने लग गई इंश्योरेंस कंपनियों को। तो ऐसे में महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक नया सिस्टम अपनाया। वो क्या था कि इसको एक मानो कि एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे बीड डिस्ट्रिक्ट में इंप्लीमेंट किया। उसमें ये था कि जो भी कंपनी है, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी है, उसको ये कहा जाएगा कि आप इंश्योरेंस करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो हमारी Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana उसके तहत आप इंश्योरेंस करो। अब इंश्योरेंस कर दिया जाएगा। अब मान लो इंश्योरेंस बीड डिस्ट्रिक्ट से मान लो 100 करोड़ रुपए तक का करवा लिया गया, एक एग्जांपल दे रहा हूं, कितना भी हो सकता है कम ज़्यादा, ठीक है, 100 करोड़ रुपए तक का इंश्योरेंस करवा लिया, पर पता पड़ा कि वहां पर ड्रॉट्स पड़ गए, तो अब फसल हो गई बर्बाद। और किसानों ने जब क्लेम लेनी शुरू की इंश्योरेंस की, इंश्योरेंस के पैसे निकालने की शुरुआत की, तो पता पड़ा कि कंपनी को देने पड़ रहे हैं 125 करोड़ रुपए। तो कंपनी को घाटा हुआ कि नहीं 25 करोड़ रुपए का। इसी चीज़ को लेकर के कंपनियां वहां से विड्रॉ कर रही थी। तो यहां पर स्टेट गवर्नमेंट ने क्या कह दिया कि आप चिंता मत करो, ये 25 करोड़ रुपए हम बियर करेंगे। तो ऐसे में स्टेट गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से इनिशिएटिव ले लिया कि अगर कोई भी नुकसान होता है तो हम भुगतेंगे।
पर अब मान लो कि नुकसान की बजाय इंश्योरेंस कंपनी को फ़ायदा हो गया कि मान लो 100 करोड़ रुपए का इंश्योरेंस प्रीमियम तो दे दिया फार्मर्स ने, पर क्लेम किया उन्होंने केवल 50 करोड़ का ही, तो कंपनी के पास में 50 करोड़ रुपए बचे कि नहीं बचे? बच गए ना। तो अब इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट ने क्या कर दिया कि कंपनी जो है वो 20% हिस्सा रख लेगी जो भी पैसा बच रहा है उसका, और बाकी बचा हुआ 80% जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को दे देगी। तो इसमें क्या होता है, नॉर्मल कंडीशंस में आप देखो, आप वापस आते हैं टेबल की तरफ, यहां पर आप देखो केवल 2019-20 का ही साल है जिसके अंदर आप देख रहे हो कि क्लेम्ड अमाउंट जो है वो प्रीमियम कलेक्ट हुई उससे ज़्यादा है। बाकी देख लो हर में कम है, उनचालीस सौ, उन्नीस सौ, पैंतीस सौ, सत्ताईस सौ, उनचास सौ, छियालीस सौ, अट्ठावन सौ, आठ सौ तेईस। तो ऐसे में क्या हो गया, स्टेट गवर्नमेंट की अर्निंग की व्यवस्था हो गई और इसी चीज़ को कहीं ना कहीं वो अपने दिमाग में सेट करके और ये प्रपोजल लेके गए हैं कि इससे क्या हो जाएगा, बोले कि एक नया प्रोविज़न है, इसको काम में लिया जा सकता है। स्टेट गवर्नमेंट को एक रेवेन्यू का नया मॉडल मिल गया और इस Beed Model को ही लेकर के फिर अभी उद्धव ठाकरे गए थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से इसके बारे में बात की। तो अब बात आ जाती है क्या ऐसा कुछ होने वाला है? जी ऐसा लग तो नहीं रहा। वजह क्योंकि अभी जो कुछ भी हो रहा है वो सारी की सारी अभी अब क्लेम जो है इंश्योरेंस की वो बहुत कम है, ऐसी बात नहीं है ज़्यादा परेशानी हो रही है, ठीक है। तो स्लिम चांसेस है, बहुत कम चांसेस हैं कि इस Beed Model पे काम किया जाए। पर एक ये मॉडल आपके सामने आ चुका है जिसपे आप काम कर सको, case study point of view से आपके लिए आ गया। कहीं पर फसलों के बारे में अगर लिखना हो तो आप कोट कर सकते हो कि कहीं पर अगर ज़्यादा नुकसान हो रहा है तो Beed Model पे काम किया जा सकता है जिसमें सरकार कॉम्प्लीमेंट कर देगी, वो सारी चीज़ें समझ गए। और बाकी आप देख लेना अच्छे से, बड़ा अच्छा आर्टिकल है, एक बार खुद डिटेल से पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। बाकी थीम मैंने आपको समझा दी है। आगे चलते हैं। अब हम आ गए फिर से फ्रंट पेज पे समरी लेने के लिए। देखो एक तो न्यूज़ आई है कि मुंबई में एक बिल्डिंग कोलैप्स हो गई जो अभी कल परसों बारिश आई थी उसमें। तो एक तो यहाँ पर क्या चीज़ आ रही है, वही अर्बनाइजेशन वाला, अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन, इलीगल कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है। इस बिल्डिंग में ये बताया जा रहा है कि हाइट जो थी बिल्डिंग की, जितना अलाउ किया गया था उससे ज़्यादा हाइट थी, ठीक है। तो ऐसे में बिल्डिंग का कोलैप्स होना लाजमी था। दूसरी चीज़ वहाँ पर कलेक्टर की जो ज़मीन थी, कलेक्टर के हाथ में जो ज़मीन होती है, उस ज़मीन के ऊपर इलीगली बनाई हुई बिल्डिंग थी। और ऐसा कंस्ट्रक्शन कोई मुंबई में ही नहीं, थ्रू आउट इंडिया अलग अलग सिटीज़ में है। तो अर्बनाइजेशन के ऊपर बहुत बड़ा सवाल है कि एक प्लानिंग नहीं है हमारे यहाँ पर, उसके चलते ये परेशानी हुई है। दूसरा एक न्यूज़ आई है, यहाँ पर आप देखो कि तमिलनाडु की मेडिकल कॉलेज में फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स से ये कहा जा रहा है कि आप दस दस हज़ार रुपये जमा कराओ जिससे कि आपको प्रैक्टिकल एग्जाम में पास करवा दिया जाए। तो आप देखो अनएथिकल प्रैक्टिसेस कितनी ज़्यादा हो रही है, करप्शन कितना हो रहा है। अब आप यहाँ पे देखो कि जब मेडिकल कॉलेजेस में ही इस तरीके से उन बच्चों से पैसे लिए जाएंगे पास करने के लिए, तो वो बाहर निकल के अगर किसी का भी किडनी बेचेंगे तो उनको डर लगेगा क्या?
नहीं, बिल्कुल भी। तो ऐसे में कितनी ज़्यादा आप कह सकते हो कि मॉरल मॉरली कितना ज़्यादा डिक्लाइन कर रहा है एजुकेशन सिस्टम। ऐसे में चलो ठीक है कि उस मेडिकल कॉलेज के अंडर में अभी प्रॉबिंग हो रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, तो ढाई सौ के लगभग स्टूडेंट्स थे, उनमें से आप देखोगे लगभग दो सौ बीस स्टूडेंट्स ने तो पेमेंट भी कर दिया था, दस दस हज़ार रुपये मांगे थे उनसे। तो ये चीज़ बहुत गलत है। इस पर क्या एक ओपिनियन क्रिएट होना चाहिए आपका कि एजुकेशन सिस्टम हमारा कैसा हो जिसके चलते हम सही से काम कर सकें। नहीं तो क्या आपको पता है ये मुश्किलें हैं, ये इसी तरीके से बढ़ती चली जाएगी सिस्टम अगर सही से नहीं चलेगा तो। और इसमें देखो सबसे जो मुश्किल गलत चीज़ जो आ जाती है ना, वो आ जाती है प्राइवेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन। ये बार बार कहा जाता है कि हेल्थ और एजुकेशन को तो स्टेट के हाथ में रहना चाहिए, उसके फेवर में ये एक आर्ग्यूमेंट आप बोल सकते हो, ठीक है। जब से एजुकेशन का कॉरपोरेट सेक्टर ने टेक ओवर किया है ना, तब से ये सारे केसेज आने लग गए हैं जहाँ पर इलीगल एक्टिविटी। ऐसी बात भी नहीं है कि कॉरपोरेट सेक्टर बहुत ही ज़्यादा गलत करते हैं, टॉप की जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनके अंदर परफॉर्म भी कर रहे हैं कॉरपोरेट सेक्टर की जो इंस्टीट्यूट्स हैं, पर कहीं ना कहीं इन चीज़ों को रोकना ज़रूरी है, ये अनएथिकल एक्टिविटीज़ जो हो रही है उनको रोकना ज़रूरी है। दिल्ली में राशन को लेकर के इतनी लाइनें लग रही हैं जिसकी हद नहीं है। उसी चीज़ को लेकर के बताया जा रहा है कि आप एक तरफ तो बोलते हो कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट हो गया, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है, उसके तहत आपको राशन फ्री में मिलेगा, और दुकान के बाहर लिखते हो कि पहले वाला राशन ख़त्म हो गया, दूसरे का पता नहीं आएगा भी कि या नहीं आएगा। तो ऐसे में आप देखो कि परिस्थितियाँ कितनी ग्रेव हो गई। एक आदमी पहले लाइवलीहुड अर्न करना अपनी मुश्किलों में देख रहा है, दूसरा आप कोविड के चलते उनको लाइन में लगा रहे हो, तीसरा आपके पास में राशन की शॉर्टेज है, जबकि हमने सुबह देखा था एफसीआई के पास में हाईएस्ट लेवल का जो स्टॉक पड़ा है वीट और राइस का वो अवेलेबल है, तो आप वो सप्लाई चेन में क्यों प्रॉब्लम आ रही है, उसको रेक्टिफाई करने की ज़रूरत है। आगे चलते हैं, इकोनॉमी बेस पे देखें तो एक तो आया है ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने अपनी रिपोर्ट सबमिट करा दी है कि कोविड एसेंशियल्स के ऊपर जीएसटी के बारे में क्या बातचीत कि मतलब क्या लेवल होना चाहिए। तो पाँच परसेंट का लेवल रखा गया है, जो दूसरे एसेंशियल्स है जैसे मास्क हो गया या कोई भी और चीज़ की ज़रूरत है। तो अभी तक तो क्या इन्होंने रिकमेंडेशन दी है, फाइनल तो जीएसटी काउंसिल की मीटिंग कल फिर होगी सैटरडे को, तब पता पड़ेगा, जो फाइनल आएगा तब देखेंगे अपन, ठीक है। तो इसलिए इसको थोड़ा सा मैं साइड ही कर रहा हूँ। पेटेंट वेवियर की बात है, डब्ल्यूटीओ में ट्रिप्स के अंडर में जो कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में वैक्सीन्स के पेटेंट को थोड़ा सा छूट देने की बात की गई थी, शुरुआत हुई थी सितंबर में, इंडिया और साउथ अफ्रीका ने इस आइडिया को फ्लॉट किया था, अब इसी आइडिया पे काम किया जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे में बोल रहे हैं सक्सेस मिल रही है, बाकी आउटकम जो निकलेगा तब की तब देखेंगे। इसके अलावा आप देख सकते हो ट्विटर को नाइजीरिया में बंद कर दिया, बैन कर दिया। तो ऐसे में इंडिया का जो एक माइक्रो ब्लॉगिंग ऑप्शन है सोशल मीडिया का, that is Koo, K double O, उसको कहीं ना कहीं अप्रूवल मिल गया है और वो कहीं ना कहीं तैयार भी है मार्केट को ग्रैब करने के लिए। तो देखते हैं आगे क्या होता है। एटीएम ट्रांजैक्शंस पे अभी जो है पैसे ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं। पहले पंद्रह रुपये लगते थे एक ट्रांजैक्शन एक्स्ट्रा करने पे, अब सत्रह रुपये लगा दिए हैं, वो चीज़ें बताई जा रही है। इधर आप देख सकते हो ओएनजीसी के जो भी ऑयल फील्ड्स हैं उनको मोनेटाइज करने की बात की जा रही है कि वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन किया जा सके। हमारी जो हाइड्रोकार्बन्स पे डिपेंडेंसी है फॉरेनर का दूसरे कंट्रीज़ पे, उस डिपेंडेंसी को हम रिड्यूस कर सके, उस पर ये बताया हुआ है। तो ऐसे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो हमने देख ली। अब राजस्थान का पोर्शन है वो देखते हैं। राजस्थान स्पेसिफिक अगर न्यूज़ की बात करें तो पहली न्यूज़ तो है हमारे जो गवर्नर हैं यहाँ पर कलराज मिश्र जी, उन्होंने ये कहा है कि एग्रीकल्चर सेक्टर में एनिमल हस्बेंड्री को हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करने की ज़रूरत है। तो ऐसे में अभी इनकी एक सेमिनार हो रही थी, वीसी हो रही थी, जिसमें agriculture university Jodhpur and Rajasthan university of veterinary and animal science Rajuwas Bikaner, वहाँ पर इन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया। देखो बेसिकली क्या है, राजस्थान में जितने भी किसान हैं, एग्रीकल्चरिस्ट हैं, वो कहीं ना कहीं अपनी लाइवलीहुड के लिए डिपेंडेंट हैं। किसके ऊपर? अपनी जो लाइव स्टॉक है, जो पशुपालन है, उस पर डिपेंडेंट है। तो एनिमल हस्बेंड्री को ज़्यादा प्रमोट करने की इन्होंने बात की है। और आपको मैंने पहले बताया था कि राजस्थान में जो आप देखोगे कि सुसाइडल रेट जो है फार्मर्स की वो निल है। इसके पीछे वजह क्या है कि अपनी लाइवलीहुड अर्निंग्स को पहले से ही कॉम्प्लीमेंट करके चलते हैं कि हमें पता है कि हमारे यहाँ पर क्लाइमेट फार्म एग्रीकल्चर के लिए कंड्यूसिव नहीं है, तो उस केस में क्या होता है कि फार्मिंग के साथ साथ में हम एनिमल हस्बेंड्री पर भी रिलाय रहते हैं। तो उससे क्या होता है, दूध जो है वो कॉम्प्लीमेंट कर देता है जो भी लॉसेज होते हैं। तो ऐसे में सुसाइडल केसेस बहुत कम देखने को मिलते हैं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि पाकिस्तान से जो हिंदू माइग्रेंट्स आए हुए हैं अभी राजस्थान में, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, जो कि बॉर्डर शेयर करते हैं ये तीनों डिस्ट्रिक्ट्स पाकिस्तान के साथ में, तो तीनों डिस्ट्रिक्ट में से बाड़मेर और जैसलमेर में तो देखो वैक्सीनेशन शुरू हो गया, जोधपुर अभी वेट कर रहा है। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखोगे कि पाकिस्तान हिंदू माइग्रेंट्स के लिए व्यवस्था की गई है। अब देखो इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, that is कि अभी राजस्थान सरकार के द्वारा अभी जो chief minister of Rajasthan Ashok Gehlot ji, उन्होंने ये कहा है कि भाई तीन इंस्टीट्यूशन हायर एजुकेशन के लिए जल्दी से जल्दी उनके एस्टैब्लिशमेंट को इंश्योर किया जाए, जिससे कि एजुकेशन का एजुकेशन आप एक्सपेंड कर सको। एक तो क्या इसमें दो वजह आ रही हैं, पॉइंट आ रहा है एक कि गवर्नमेंट को स्पेंड भी करना है, मार्केट में अगर पैसा मार्केट में जाएगा तो लोगों को रोजगार मिलेगा, जॉब अगर मिलेगी तो ऑटोमेटिकली इकोनॉमी साइकिल भी घूमेगा। तो जॉब देना और एक ही एजुकेशन के लिए जो हायर लर्निंग इंस्टीट्यूशंस हैं उनको बनाना, ये दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। तो एक तीर दो निशान। तो ऐसे में गहलोत जी ने आठ करोड़ रुपए का अप्रूवल दे दिया है, ठीक है। कंसल्टेंसी पॉइंट कंसल्ट कर रहे हैं कि क्या कैसे फिनटेक डिजिटल यूनिवर्सिटी जो कि जोधपुर में खुलेगी, इसके अलावा Rajasthan institute of advance learning एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है वो, और Rajiv Gandhi centre for advance technology, ये दोनों जयपुर में खुलेंगी। तो इनके लिए आठ करोड़ रुपए तो सरकार ने दिए हैं और 7.29 करोड़ रुपए का एडिशनल बजट अलोकेट और कर दिया है, जिससे कि कोई भी इक्विपमेंट की ज़रूरत हो या एम्बुलेंस की फैसिलिटी ये करनी हो, जैसे कि जेलों में फैसिलिटी अवेल कराना, हॉस्पिटल्स के फैसिलिटी अवेल कराना, तो उसके लिए 7.29 करोड़ रुपए और दिए गए हैं। ठीक है, इसके अलावा Rajasthan tourist, tourism development corporation RTDC को 8 करोड़ रुपए दिए हैं, इसलिए कि वो अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरीज दे सकें। तो ये पूरा प्रोविज़न था राजस्थान से रिलेटेड। अगर आप दूसरे स्टेट से एसोसिएटेड हैं तो आप इनको स्किप कर सकते हैं। मैं आपको एक्सक्लूसिवली अनाउंस करूंगा कि ये चीज़ राजस्थान की है, ये हम लास्ट में Discuss करेंगे आपसे। ठीक है, तो इसके साथ में आज के डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for watching this video.